पूर्वी और पस्चमी राजस्थान के कई जिलों में भारी तो कहीं के अति भारी बारिस रिपोर्ट की गई है पस्चमी राजस्थान के खाजुवाला भीका नेर में सर्वादिक बारिस एक सो पिच्चान में एम्म रिपोर्ट हुई है इसके अलावा पूर्वी राजस्थान के सवाई मादोपुर जिले में भी मलार डुंगर स्टेशन पे 141 एम्म यानि अति भारी बारिस रिपोर्ट हुई है अब बात करें दि आगामी दिनों के वारिस पूर्वानमान की तो पिछले दो दिनों से जो पूर्वी राजस्थान के ऊपर सिस्टम बना हुआ था आज यह साउट वेस्ट राजस्थान की तरफ आगे बड़ा है इस सिस्टम के अशर से अभी भी अगले 24 गंटों के दोरान खासकर हजमेर नागोर जोदपूर पाली इसके अलावा बार्ड मेर जैसल मेर और बीका निर जिलों में मध्यम से तेज बारिस तो कहीं कहीं बारी और एक दो स्थानों पर अत्ती भारे बारिस होने के लिए प्रबल संभावना है इसके अलावा यह दि देखें तो एक और नया लो प्रेसर सिस्टम आज जार खंड के उपर बन गया है और यह अगले 24 गंटों में दीरे दीरे पस्चमी यानि पस्चम की और आगे यह सिस्टम आगले दो दिनों के दोरान मध्य प्रदेश से होते हुए पूरवी राजस्तान की तरफ 3-4 अगस्त को भांजने की संभावना है इस नए सिस्टम के असर से 3 अगस्त को ही दक्षिन पूरवी राजस्तान के कई इलाकों में फिर से मानसों सक्रिय होगा यानि इस सिस्टम का सर्वादिक असर 4 और 5 अगस्त को राजस्तान की अधिकांस भागों में रहेगा इस दोरान उद्यपूर कोटा संभाग में बारी से अत्यंत भारी बारिस तो एक-दो इस्तानों पर एक्स्ट्रेमली हेवी रेंफाल भी 4 अगस्त को रिपोर्ट हो सकती है या और 5 अगस्त को इस मानसुन सकरे रहेगा अधिकांस भागों में बारिस दर्ज होगी कहीं के भारी बारिस की संभावना है वहीं पस्चमी राजस्तान में भी इस सिस्टम का असर 4 अगस्त से 6-7 अगस्त तक बना रहेगा तो कुल मिलाकर अभी भी राजस्तान में अगले ए या लूगान्र जारी किया है आम जन और जो पिता भाई हैं उनको इस ला दी जाती है कि खासकर तेज वारुञी यद्चन की वह रहे है तो खासकर वहां सालक विशेज साभदानी के गणेस